नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। एक और eknathshinde तैयार हो रहे हैं। महाराष्ट्र की राजनीति में एक और खेल होने वाला है और ये खेल इस बार जो है वो शिवसेना में नहीं, कांग्रेस में भी नहीं, एनसीपी में, sharadpawar की पार्टी में, बल्कि कहें sharadpawar के परिवार में होने वाला है। अजित पवार जो डिप्टी सीएम थे एमवीए के सरकार में, जो कुछ घंटों के लिए डिप्टी सीएम बने देवेंद्र फडणवीस की सरकार में, जो उससे पहले भी डिप्टी सीएम रह चुके हैं, अभी नेता प्रतिपक्ष हैं महाराष्ट्र विधानसभा में। उनके बारे में अटकलें बहुत तेज़ हैं कि वो बहुत जल्दी ही भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं। देखिए, जब इस तरह की कोई घटना होने वाली होती है तो मौसम बदलने लगता है, हवा बदलने लगती है और वो बदलती हुई हवा जो है वो संकेत देती है कि क्या हो सकता है, क्या होगा ये नहीं बताती है, क्योंकि होना तो बहुत कुछ और, और, और बहुत सी बातों पर निर्भर करता है, लेकिन क्या हो सकता है और किस दिशा में मामला जा रहा है इसके संकेत मिलने लगते हैं जो महाराष्ट्र में मिल रहे हैं। आप देखिए कि sharadpawar जैसा नेता अचानक अपनी भाषा नहीं बदलता, अचानक अपनी रणनीति और अपनी सोच नहीं बदलता। sharadpawar की भाषा आप देखिए, वो कांग्रेस और विपक्ष की दूसरी पार्टियों की बजाय भाजपा के ज़्यादा नज़दीक नज़र आ रही है उनकी बातें। प्रधानमंत्री की प्रशंसा, अडानी का बचाव, जेपीसी का विरोध और उसके अलावा दूसरे मुद्दों पर जिस तरह से उन्होंने स्टैंड लिया है वो दरअसल विपक्ष की पूरी जो रणनीति है उसको फेल करने वाला। लेकिन बात आज sharadpawar की नहीं है, बात आज है अजित पवार की। अब, अब 2019 जैसे अजित पवार की बात होती है 2019 याद आ जाता है, जब वो कुछ घंटे के लिए गए थे देवेंद्र फडणवीस के साथ सरकार बनाने और डिप्टी सीएम बने थे उसमें, उसके बाद उन्होंने समर्थन वापस लेकर बाहर आ गए। अब जो बातें निकल कर आई हैं उसके हिसाब से sharadpawar को इसकी पूरी, पूरी बात की जानकारी थी, पूरी रणनीति की जानकारी थी। sharadpawar केवल वो सरकार कुछ घंटे के लिए बनवाकर और उसे गिराकर राष्ट्रपति शासन हटवाना चाहते थे। उस समय महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था और वो थोड़ा लंबा अगर खिंच जाता तो पवार के लिए महाराष्ट्र विकास अघाड़ी बनाना और सरकार बनाना मुश्किल हो जाता। इसलिए उन्होंने एक सरकार बनवाई और सरकार गिरा दी। सरकार गिरने के बाद जो है देवेंद्र फडणवीस कार्यवाहक मुख्यमंत्री हो गए जब तक वैकल्पिक सरकार नहीं बनती।
तो ये ये खेल था sharadpawar का। हालाँकि कहते ये हैं कि वो दोनों तरफ चल रहे थे, वो इस बात की भी संभावना तलाश रहे थे कि बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली जाए, इसीलिए अजित पवार को भेजा था। लेकिन बाद में उनको लगा कि ये ज़्यादा अच्छा है अगर महाराष्ट्र विकास आघाड़ी बन जाए, क्योंकि उनको उम्मीद नहीं थी कि कांग्रेस पार्टी शिवसेना के साथ जाने के लिए तैयार हो जाएगी, जो कि हो गई। तो अजित पवार ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से ये ये संकेत मिल रहे हैं? पहली बात, 10 अप्रैल को 10 अप्रैल को अजित पवार और उनके समर्थक सात विधायक अचानक लापता हो गए, दो दिन तक लापता रहे। तो अटकलें लगने लगी कि क्या होने वाला है, क्या हो रहा है। बाद में अजित पवार ने कहा कि भाई मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। सवाल यह है कि तबीयत ख़राब होने पर आप घर में आराम कर रहे हो, ये बात तो समझ में आती है, लेकिन आप सोशल मीडिया से गायब हो जाएं आज के ज़माने में, आपका कोई बयान ना आए सोशल मीडिया पर, ये थोड़ा आश्चर्यजनक लगता है। ख़ास तौर से ऐसे में जब इस तरह की खबरें लगातार चल रही हों दिन भर, तब भी आपकी चुप्पी जो है वो किसी और बात की ओर इशारा करती है। फिर उसके उसके बाद जो है उन्होंने जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बचाव किया उद्धव ठाकरे की बात के खिलाफ, जब उनका डिग्री का मामला अरविंद केजरीवाल ने उठाया, फिर उद्धव ठाकरे ने उसका समर्थन किया, तो उन्होंने कहा कि 2014 में देश के लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की डिग्री देखकर नहीं, उनके करिश्मे पर वोट दिया था। उनकी लोकप्रियता इतनी है लोगों के बीच में, उसके लिए उनको वोट मिला। उसके बाद उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का समर्थन किया और भाजपा के दूसरे मुद्दों का समर्थन किया। लेकिन जो क्लिंचिंग बात आई, जिस बात से लगा कि नहीं सचमुच ये मामला गंभीर है, उससे पहले एक और चीज़ हो गई थी कि अंजलि दमानिया, जो कभी आम आदमी पार्टी में थी, उन्होंने आरोप लगाया था नितिन गडकरी पर कि उनका और sharadpawar का कारोबारी रिश्ता है, जिसका गडकरी ने जो है खंडन किया था और मानहानि का मुकदमा करने की जो है धमकी दी थी। मुकदमा हुआ कि नहीं पता नहीं, लेकिन उन, उनका कहना, उन्होंने एक ट्वीट किया, उस ट्वीट के जरिए उन्होंने कहा कि वो मुंबई में मंत्रालय में गई थी, वहाँ से उनको जो पता चला कि अजित पवार अपने पंद्रह विधायकों के साथ भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने वाले हैं। उसके बाद जो है संजय राउत का बयान आया, लेकिन वो मोटर माउथ उनको कहा जाता है, वो कुछ भी बोलते रहते हैं, लेकिन उनकी बात को पूरी तरह से खारिज नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि अजित पवार बीजेपी में जाने वाले हैं। हालाँकि इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि अजित पवार का भविष्य एनसीपी में ज़्यादा सुरक्षित है। लेकिन जो मैं बात कहते कहते रुक गया था कि क्लिंचिंग एविडेंस इसका जो है वो आया जब ईडी ने इस हफ्ते महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक घोटाले की चार्जशीट फाइल की। इस घोटाले में एक शुगर कंपनी का भी नाम है, जिसका मालिकाना हक अजित पवार और उनकी पत्नी सुनेत्रा पवार के पास है। इस इस शुगर कंपनी की इस घोटाले की जांच के दौरान संपत्तियां अटैच की थी ईडी ने, लेकिन चार्जशीट में दोनों का नाम नहीं है, न अजित पवार का न सुनेत्रा पवार का। तो इससे इससे पुष्टि हुई कि अजित पवार किस दिशा में जा रहे हैं। इसमें भी अगर कोई शक रह गया हो तो इसको दूर किया मुंबई भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत बावनकुले ने। बावनकुले ने कहा कि ईडी को अजित पवार और उनकी पत्नी के खिलाफ कुछ मिला नहीं, इसलिए चार्जशीट में नाम नहीं है। अब आप देखिए कि भाजपा का एक नेता बचाव कर रहा है अजित पवार का, और अजित पवार इस मुद्दे पर क्या बोल रहे हैं? वो कह रहे हैं कि अभी तक ईडी ने मुझे क्लीन चिट नहीं दी है, अभी ईडी की जांच जारी है। अपनी ओर से एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने कोई बयान नहीं दिया इस पर कि चार्जशीट में उनका नाम क्यों नहीं है, आगे उनके खिलाफ जांच हो रही है नहीं हो रही है, उनके खिलाफ जांच बंद कर दी गई है, क्लीन चिट दी गई है नहीं दी गई है, ऐसा कुछ नहीं कहा है। तो ये कुल मिलाकर मामला देखिए, आजकल ये बड़, एक एक बड़ा संकेतक हो गया है कि किसके खिलाफ जांच चल रही है, किसके खिलाफ जांच बंद हो रही है और किसके खिलाफ जांच धीमी हो गई है। ये ये एक राजनीतिक हवा का रुख बताती है। तो अजित पवार के खिलाफ जिस तरह से ईडी की चार्जशीट में उनका नाम नहीं है, वो ये संकेत देता है कि उनकी और बीजेपी के बीच में कुछ तो चल रहा है। ज्वाइन करेंगे नहीं करेंगे, कब करेंगे, इसको अभी छोड़ भी दे तो निश्चित रूप से दोनों के बीच में कुछ चल रहा है। अब आप और चीज़ों पर गौर कीजिए। अजित पवार के बेटे हैं पार्थ पवार, वो काफ़ी समय से भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में बोलते रहे हैं, जय श्री राम लिखकर ट्वीट भी करते रहे हैं। जब अयोध्या में शिला पूजन हो, हुआ श्री राम मंदिर का, प्रधानमंत्री गए तो उसकी बड़ी प्रशंसा की। उसके अलावा सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में पार्थ पवार अकेले एनसीपी और महाराष्ट्र विकास आघाड़ी के नेता थे जिन्होंने मांग की कि सीबीआई जांच हो, जबकि sharadpawar खुलकर कह रहे थे कि उन्हें मुंबई पुलिस की जांच पर पूरा भरोसा है। उस समय सुप्रिया सुले ने उनका बचाव किया, कहा कि पार्थ पवार ने जो कुछ कहा है वो उनकी निजी राय है, ये पार्टी की राय नहीं है। लेकिन कुल मिलाकर अजित पवार और उनका परिवार धीरे-धीरे भारतीय जनता पार्टी की ओर खिसक रहा है। क्यों खिसक रहा है? एनसीपी में सबको मालूम है कि sharadpawar के बाद पार्टी पर कब्जा जो है वो अजित पवार का होगा। सुप्रिया सुले sharadpawar की बेटी भले हों, लेकिन वो पार्टी के संगठन के मामले में अजित पवार को चुनौती नहीं दे सकती। और वैसे भी वो खुद कहती हैं कि वो राज्य की राजनीति में उनकी रुचि नहीं है, वो राष्ट्रीय राजनीति में उनकी रुचि है। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण और रहस्यमय जो है वो स्टैंड जो है वो sharadpawar का नज़र आता है।
sharadpawar भी धीरे धीरे शिफ्ट कर रहे हैं बीजेपी की ओर, लेकिन अब कब किस मोड़ पर पलट जाएंगे ये किसी को मालूम नहीं। तो इतना तो नज़र आता है कि sharadpawar किसी एक नई रणनीति पर विचार कर रहे हैं कि वो विपक्ष की बैठकों में भी शामिल हो रहे हैं और अडानी के मुद्दे पर प्रधानमंत्री और भाजपा का बचाव भी कर रहे हैं, दूसरे मुद्दों पर भी भाजपा और प्रधानमंत्री का बचाव कर रहे हैं। तो वो दोनों तरफ खेल रहे हैं। अब मुझे लगता है कि वो ये, ये इस बात का आकलन करने में लगे हैं कि किधर फ़ायदा है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि sharadpawar बीजेपी ज्वाइन करने जा रहे हैं, लेकिन sharadpawar बीजेपी के साथ कोई रिश्ता कायम करना चाहते हैं, ये दिखाई दे रहा है। अब अजित पवार और sharadpawar ऐसा क्यों चाहते हैं? अजित पवार की बात करते हैं पहले। अजित पवार को ये बात समझ में आ गया, वो ज़मीनी नेता है, ज़मीन पर काम करते हैं, उन, उनका जनाधार है, उनको पता है कि हवा किस तरफ बह रही है। उनको ये बात समझ में आ गई है, चाहे केंद्र की बात हो चाहे राज्य की बात हो, भारतीय जनता पार्टी लंबे समय तक सत्ता में रहने वाली है। तो अगर सत्ता का सुख भोगना है, सत्ता के साथ रहना है, तो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहना है। ये बड़ा सिंपल और बड़ा सीधा सा जो है तर्क है। उनको मालूम है कि बिना सत्ता के उनके, उनके साथ क्या होगा। उनको मालूम है कि उन्होंने पंद्रह साल की जो सरकार थी कांग्रेस और एनसीपी की, उसके दौरान जो कुछ किया था उसकी जांच से, उसकी सज़ा से बचना मुश्किल होगा अगर सत्तारूढ़ दल के साथ नहीं होंगे। तो उनको अपना और अपने बेटे का भविष्य भारतीय जनता पार्टी में नज़र आ रहा है, इसलिए उनका ये स्टैंड दिखाई दे रहा है। कितने दिन लगेंगे पता नहीं। भारतीय जनता पार्टी क्यों लेना चाहेगी उनको? भारतीय जनता पार्टी को पता है कि अगर महाराष्ट्र विकास आघाड़ी मिलकर पूरी ताकत से लड़ेंगे तो उसके लिए विधानसभा चुनाव जीतना बहुत आसान नहीं होगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हार जाएगी बीजेपी, मैं ये भी नहीं कह सकता हूँ आज की तारीख में कि बीजेपी जीत ही जाएगी, क्योंकि अभी eknathshinde की वोट दिलाने की ताकत कितनी है इसका इम्तहान होना बाकी है, इसकी परीक्षा नहीं हुई है। eknathshinde अभी इस परीक्षा में बैठे ही नहीं हैं तो पास फेल होने की तो बात ही क्या। तो इसलिए भी बीजेपी आशंकित है कि कितना फ़ायदा मिलेगा। eknathshinde के आने से सरकार तो बन गई, लेकिन क्या वोट भी मिलेगा? ये, ये ऐसा प्रश्न है जो अभी तक अनुत्तरित है। इसलिए बीजेपी को लगता है कि एक कुशन चाहिए, एक कुछ और अतिरिक्त चाहिए, एडिशनल चाहिए, एक टॉपअप चाहिए। तो वो टॉपअप अजित पवार हो सकते हैं। मराठा हैं, जनाधार है, प्रशासनिक क्षमता के बारे में कोई, कोई संदेह नहीं है, उनकी सांगठनिक क्षमता के बारे में कोई संदेह नहीं है और लंबे समय से महाराष्ट्र की राजनीति में सक्रिय है। तो इस, इसलिए जो है अजित पवार अगर बीजेपी में आते हैं तो दोनों के लिए विन विन सिचुएशन बनती है। बीजेपी को एक मजबूत मराठा लीडर की तलाश है। eknathshinde भी मराठा है, लेकिन eknathshinde का मुंबई और ठाणे के बाहर कितना बड़ा जनाधार है, फिर कह रहा हूँ, ये अभी तय नहीं हुआ है।
वो शिवसेना में रहते हुए जो जो कुछ दिखता था वो केवल शिवसेना के कारण था या उसमें उनका बड़ा योगदान था, ये सब अभी तय होना है। ये भी एक चर्चा है कि प्रदेश में शिवसैनिकों और ख़ास तौर से शिवसेना के समर्थकों में एक सहानुभूति उद्धव ठाकरे के प्रति है। क्या वो सहानुभूति वोट में बदलेगी, ये किसी को पता नहीं है। तो बीजेपी ये जो अनुत्तरित प्रश्न हैं, इन प्रश्नों का हल खोजने की तलाश में उसको लगता है कि अजित पवार के आने से इन प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, उसे हल मिल जाएगा। तो अजित पवार के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने की संभावना बहुत प्रबल है, लेकिन राजनीति में स्थितियाँ बदलने में देर नहीं लगती और भाजपा तो दूध की जली हुई है, इसलिए छाछ भी फूंक फूंक कर पीना चाहती है। वो पूरी तरह से आश्वस्त हो जाना चाहती है कि अजित पवार अगर आ रहे हैं तो इसके पीछे sharadpawar की कोई नई चाल नहीं है। जब तक उसके प्रति आश्वस्त नहीं होती तब तक बीजेपी ये कदम उठाएगी, इसमें बड़ी शंका है। लेकिन sharadpawar, उनकी राजनीति क्या है? अगर वो अजित पवार को अपनी मर्जी से जाने दे रहे, मतलब उनकी रजामंदी से जा रहे हैं या उनसे विद्रोह करके जा रहे हैं, दोनों परिस्थितियों में, और sharadpawar जिस तरह का स्टैंड ले रहे हैं, तो उनको कहीं ना कहीं एमवीए को लेकर जो विश्वास होना चाहिए उसकी कमी नज़र आ रही है। उनको लगता नहीं कि जो है महाराष्ट्र विकास आघाड़ी लोकसभा चुनाव और उसके बाद विधानसभा चुनाव में बीजेपी और शिंदे का मुकाबला कर पाएगी। तो इसकी वजह से पूरी महाराष्ट्र की राजनीति जो है एक मेल्टिंग पॉट में चली गई है। वहाँ से बनकर कौन सा मिश्रण निकलेगा ये आने वाले कुछ समय में तय होगा। अगर बीएमसी का चुनाव हो जाता तो शायद तय हो जाता, लेकिन बीएमसी का चुनाव लगातार टलता जा रहा है और उसका कारण यही है, अनुत्तरित प्रश्नों का हल क्या है, उनका उत्तर क्या है। ये जब तक बीजेपी को नहीं मिलता तब तक वो बीएमसी का चुनाव टालती रहेगी। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।